नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में। मेरा नाम है पूजा द्विवेदी। हाल ही के समय हम देख रहे हैं कि भारत और चीन के बीच में जो LAC को लेके विवाद चल रहा है उस पर कुछ प्रगति हो रही है। जो ये प्रगति हो रही है ये किस प्रकार से हो रही है उस पर तो हम ध्यान रखेंगे ही, पर इसके अलावा हम चर्चा करेंगे किस प्रकार से LAC को लेकर बार-बार कुछ फ्लेयर-अप्स होते चले जा रहे हैं और ये विवाद बहुत ही लंबा समय लेगा सुलझने में। तो इसी पे हमें चर्चा करनी है। भारत और चीन के बीच पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा, जिसको हम LAC कहते हैं, इस पर लंबित मुद्दों पर मतभेदों को कम करने के में महत्वपूर्ण प्रगति हुई है। अब अगर बात करें गलवान वैली की, तो 2020 में यही गलवान वैली थी जिसको हम पेट्रोलिंग पॉइंट 14 के नाम से भी जानते हैं, जहां पर कुछ प्रॉब्लम्स होने लगी थी भारत और चीन के सैनिकों के बीच में। इसमें कुछ भारतीय सैनिक घायल और, अ, घायल भी हुए थे, साथ ही साथ कुछ की मृत्यु हुई थी। पर हमें आज तक नहीं समझ में आया, ना ही पता चला कि चीन के कितने ऐसे सैनिक थे जो घायल हुए हैं और जिनकी मृत्यु हुई है। तो किस प्रकार से गलवान वैली एक बहुत बड़ा विषय बन चुका है आखिरी चार सालों में। यहाँ पे जितने भी विवाद चल रहे हैं ये सॉल्व क्यों नहीं हो पा रहे हैं, इस पर तो बात करेंगे ही। इसके अलावा बाकी और स-, और सारी जगहें भी हैं जो लगातार चर्चा में रही हैं। आपके एग्जामिनेशन में मैप बेस्ड क्वेश्चन अगर बनता है तो यहाँ से आ सकती हैं, जैसे कि काराकोरम पास जो है, ये काराकोरम पास यहाँ पे लोकेटेड है। यहीं पे शक्सगम ट्रैक्ट है। शक्सगम ट्रैक्ट बेसिकली 1963 में पाकिस्तान ने अपने पीओके से, क्योंकि वो खुद के पीओके को बोलते हैं हमारा कश्मीर है ये, अपने पीओके से उन्होंने कश्मीर को दिया था। और जिस प्रकार से यहाँ पे एक कार्य किया है पाकिस्तान में, ऐसा लगता है जैसे कि हमने चोरी की और किसी और को चोरी किया हुआ वो सामान गिफ्ट में दे दिया। तो यहाँ पे काराकोरम पास है। इसके अलावा दौलत बेग ओल्डी वाई जंक्शन इसके नीचे पड़ता है, फिर गंग-, गलवान वैली है, फिर पेट्रोलिंग पॉइंट 15 है। पेट्रोलिंग पॉइंट वो क्षेत्र होते हैं जहाँ पे सैनिक आते जाते रहते हैं, आवाजाही लगी रहती है देखने के लिए कि हमारे क्षेत्र में कोई आया कि नहीं। हॉट स्प्रिंग्स हैं, उसके नीचे गोगरा है, फिर उसके नीचे यहाँ पे आप देखेंगे नॉर्थ बैंक है ये पैंगोंग सो लेक का। पैंगोंग सो लेक एक एंडोरेइक लेक है जो कि काफ़ी ऊंचाई पर स्थित है। इसका दो तिहाई हिस्सा तिब्बत क्षेत्र में पड़ता है और एक तिहाई हिस्सा भारत में पड़ता है। ये क्वेश्चन भी आया था UPSC में। एक तिहाई भारत में पड़ता है और दो तिहाई ये तिब्बत में पड़ता है, Tibet autonomous region of China. इसके बाद यहाँ पे पैंगोंग सो को लेके भी बहुत बड़ा विवाद चल रहा था। लंबे समय से यहाँ पे हमारी सेना और साथ ही साथ चीनी सेना तैनात है इस पूरे क्षेत्र में, और यहाँ पे जो चीज़ें हो रही हैं ये प्रगति पर है ऐसा बताया जा रहा है। तो इसमें अप्रैल 2020 से पहले की स्थिति को ध्यान में रखते हुए संभावित समा-, समाधान की रूपरेखा तलाशने की कोशिश की जा रही है। यानी कि 2020 से पहले जो यहाँ की स्थिति थी वो स्थिति वापस लाने की कोशिश की जा रही है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में मौजूदा मुद्दों को हल करने पर सहमति बनी है। इसके अलावा यहाँ पे पता चला है कि हो सकता है कि भारतीय सैनिक जिनकी LAC के साथ कुछ गश्त बिंदुओं तक पहुँच या तो चीनी सैनिकों द्वारा अवरुद्ध कर दी गई थी या फिर विशिष्ट बिंदुओं पर विघटन की पृष्ठभूमि में बनाए गए बफर जोन के क्रियान्वयन के कारण फिर से उन तक पहुंचने के करीब हो सकती हैं। शीर्ष अधिकारियों ने पुष्टि की है कि यह घटनाक्रम दोनों पक्षों के बीच हल हाल ही में हुई कूटनीतिक और राजनीतिक स्तर की वार्ता के दौरान हुआ था। 29 अगस्त को बीजिंग में आयोजित भारत चीन सीमा मामले पर परामर्श और समन्वय के लिए कार्यतंत्र वार्ता का आयोजन भी किया गया था। इस इकतीसवें कार्यतंत्र वार्ता के लिए प्रतिनिधिमंडल में भारतीय सेना के प्रतिनिधि भी शामिल थे। भारत और चीन के बीच कोर कमांडर स्तर पर बाईसवें दौर की सैन्य वार्ता अब जल्द ही होने वाली है। कोर कमांडर्स यहाँ पे रहेंगे। इसके अलावा विश्वास बहाली के उपाय के रूप में झड़पों से बचने के लिए दोनों पक्षों ने स्थानीय कमांडर की बैठक भी की है। इसके अलावा पूर्वी लद्दाख में तैनात पचास हजार से साठ हजार अतिरिक्त सैनिकों के लिए शीत, शीतकालीन भंडारण जो इस वर्ष चल रहा है जारी रहेगा। साथ ही साथ LAC पर सैनिकों ने की फिर से तैनाती हो सकती है और वापसी और डी एस्केलेशन में एक लंबा मामला होने की भी अवधारणा है। अगर बात करें कि किस प्रकार से LAC हमें लगातार चर्चा में रही है, इस पर हमें लगातार बात करते रहनी चाहिए, तो बिल्कुल ये सही बात है क्योंकि इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं। देखो, एलओसी और LAC में बहुत फ़र्क है। LAC यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और वास्तविक वास्तविक नियंत्रण रेखा, ये बहुत बड़ा मुद्दा है भारत और चीन के बीच में। भारत कहता है कि LAC इस पूरे क्षेत्र से होते हुए हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उसके बाद सिक्किम से लेकर फिर अरुणाचल प्रदेश, इस पूरे क्षेत्र में LAC तीन हज़ार चार सौ अड़तालीस, माफ़ कीजिएगा, तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर होनी चाहिए। जबकि चीन कहता है कि LAC सिर्फ और सिर्फ 2000 किलोमीटर है, यानी कि सिक्किम का क्षेत्र है इसमें, हिमाचल प्रदेश का है और उत्तराखंड का है। लद्दाख के क्षेत्र को और अरुणाचल प्रदेश के क्षेत्र को वो LAC नहीं मानते हैं। याद रखें कि अरुणाचल प्रदेश का जो ये क्षेत्र है यही मैकमोहन लाइन के नाम से जाना जाता है। तो पूरा का पूरा LAC या पूरी की पूरी वास्तविक नियंत्रण रेखा मैकमोहन लाइन नहीं है, सिर्फ जो अरुणाचल प्रदेश वाली स्थिति है, जो रेखा है, वही मैकमोहन नियंत्रण रेखा मानी जाती है, मैकमोहन लाइन मानी जाती है। हालांकि मैकमोहन लाइन शिमला अग्रीमेंट के दौरान 1914 में बनाई गई थी। यहाँ पे चीन कहता है कि हम तिब्बत को कभी भी एक स्वतंत्र देश मानते ही नहीं थे और ये जो समझौता हुआ था शिमला अग्रीमेंट, ये भारत जब ब्रिटिश कॉलोनी था और साथ ही साथ तिब्बत जो कि स्वतंत्र नहीं था, चीन का पार्ट था, उनके बीच में हुई है। तो यहाँ पे जब कोई देश स्वतंत्र ही नहीं है तो वो अपने मन से कैसे कोई अग्रीमेंट या फिर संधि कर सकता है। तो यहाँ पे इसी वजह से मैकमोहन लाइन को ये नहीं मानते हैं। बात रही लद्दाख की, तो लद्दाख को पूरा एरिया ये अक्साई चीन मानते हैं, जिसकी वजह से इस क्षेत्र को भी नहीं ये मानते कि ये भारत का हिस्सा है। और 1962 के वॉर में यहाँ पे इन्होंने काफ़ी बड़ी घुसपैठ की और काफ़ी बड़ा हिस्सा भारत से छीन लिया। इसके अलावा अगर हम बात करें, LAC तीन क्षेत्रों में विभाजित है या तीन सेक्टर्स में विभाजित है। वेस्टर्न सेक्टर, ठीक है, मिडिल सेक्टर और ईस्टर्न सेक्टर। तो अगर वेस्टर्न सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे पहला वेस्टर्न सेक्टर में आपका आ जाएगा लद्दाख का क्षेत्र पूरा, मिडिल सेक्टर में हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड आएगा और ईस्टर्न सेक्टर में सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश आएगा। वेस्टर्न सेक्टर और ईस्टर्न सेक्टर ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक एरियाज हैं, जबकि अगर हम हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की बात करें तो ये कंपैरेटिवली स्टेबल है, यानी कि सबसे ज़्यादा परेशान हम कहाँ होते हैं चीन के द्वारा, लद्दाख में। और उसके बाद यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश स्पेसिफिकली इनको तवांग का क्षेत्र चाहिए। यहाँ पे तवांग का क्षेत्र इनके लिए इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे बुद्धिस्ट मोनास्ट्री है जो कि तिब्बतन बुद्धिज़्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कभी भी तिब्बतन नेशनलिज्म को अगर दबाना है तो सारे के सारे जगहों पर जो कि तिब्बतन बुद्धिज़्म को दर्शाता है चीन को, उसको अपने कब्जे में करना होगा, जिसमें तवांग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस वजह से यहाँ पे तवांग का क्षेत्र अरुणाचल प्रदेश में इसके लिए ज़रूरी है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे हमें जानना जानना होगा कि क्यों इतने फ्लेयर अप्स होते हैं। लद्दाख में देमचोक, त्रिग हाइट्स, दुमचेले, पैंगोंग सो, चूमर और स्पांगुर गैप सबसे ज़्यादा फ्लेयर अप वाले एरियाज हैं, सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ देखी गई हैं। सेकंड, नामका चू, सुमदोरोंग चू, अस्फिला, लोंगजू, दीचू, यांगसे, fish tail one and two in the Dibang valley, ये अरुणाचल प्रदेश में इश्यूज हैं। कंपेरेटिवली हिमाचल प्रदेश में कौरिक और शिपकीला फिर भी आ, ये कंपैरेटिवली तो स्टेबल है, फिर भी यहाँ पे डिस्प्यूटेड रीजन्स मानते हैं चीन और भारत, भारत तो नहीं, चीन ऑफ कोर्स। उसके बाद उत्तराखंड में बाराहोटी और पुलान सुंडा, ठीक है। अगर बात करें दो, तब से 300 ट्रांसग्रेशन हमने देखे और लगातार हम देखते भी रहेंगे। 12 सितंबर को विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा था कि चीन के साथ विघटन समस्याओं का लगभग 75% समाधान कर लिया गया है, लेकिन बड़ा मुद्दा सीमा पर सैन्यीकरण को बढ़ाना है। इसके अलावा चीनी विदेश मंत्रालय ने कहा कि पूर्वी लद्दाख में चार स्थानों पर सैनिकों की वापसी भी हो गई है, इसमें गलवान घाटी भी शामिल है और सीमा पर स्थिति अब स्थिर भी हो गई है। विदेश मंत्रालय द्वारा जारी एक बयान में ये भी कहा गया कि डोभाल वांग बैठक ने दो, दो अजीत डोभाल बेसिकली कह रहे हैं, डोभाल वांग बैठक ने दोनों पक्षों को LAC पर शेष मुद्दों का शीघ्र समाधान करने के लिए किया है। पिछले चार वर्षों में LAC पर बफर जोन के निर्माण के साथ गलवान घाटी, पैंगोंग सो के उत्तरी और दक्षिणी तट तथा गोगरा हॉट स्प्रिंग जो मैंने आपको दिखाया, इस क्षेत्र में एक टकराव बिंदु पर कुछ हद तक समाधान हुए हैं।
अब ये एक कॉन्सेप्ट है सलामी स्लाइसिंग की। सलामी स्लाइसिंग ये क्या है? सलामी स्लाइसिंग एक कॉन्सेप्ट है, एक वॉरफेयर स्ट्रैटेजी है जो कि चाइना द्वारा यूज़ की जाती है। और ये वॉरफेयर स्ट्रैटेजी बहुत ही ज़्यादा क्लैंडेस्टाइन और स्मॉल इन स्केल है। जैसे कि कोई एक क्षेत्र है, यहाँ तक भारत अपनी सीमा मानता है, यहाँ तक चीन अपनी सीमा मानता है। चीन अचानक से भारत की सीमा में घुस जाएगा दस किलोमीटर तक और फिर ये इतने हिस्से को अपना मानने लगेगा। भारत जो कि यहाँ तक अपना हिस्सा मानता है और ये सेटल्ड हिस्सा है, कहता है कि नहीं, आपको इस क्षेत्र से निकलना पड़ेगा। तो चीन कहेगा हम एक काम करते हैं, आप पाँच किलोमीटर पीछे जाइए यहाँ से, हम भी पाँच किलोमीटर पीछे जाएंगे। और यहाँ पे जो ये दस किलोमीटर आए थे, पाँच किलोमीटर पीछे जाके इन्होंने फिर भी भारत का पाँच किलोमीटर हिस्सा अपने अंदर कर लिया। इसी कॉन्सेप्ट को हम सलामी स्लाइसिंग कहते हैं। दस कदम आगे बढ़ना, दो कदम पीछे जाना, दस कदम आगे बढ़ना, पाँच कदम पीछे जाना, ऐसे कर करके ये क्षेत्र अपने अंदर रखते चले जाते हैं और यही भारत में कर रहे हैं। इसके अलावा वास्तविक नियंत्रण रेखा के बारे में आपको मैंने वैसे तो बता ही दिया है, पर कुछ विवाद भी जान लेते हैं। LAC के संबंध में प्राथमिक विवाद विभिन्न क्षेत्रों में इसके संरेखण से उत्पन्न हुआ। हमारे पास इसका कोई मैप नहीं है, जिसकी वजह से लगातार यहाँ पे फ्लक्चुएशंस होते रहते हैं। पूर्वी क्षेत्र में LAC वर्ष 1914 मैकमोहन रेखा का अनुसरण करती है, जिसमें जमीनी स्थिति को लेकर मामूली विवाद है। पश्चिमी क्षेत्र में प्रमुख असहमतियां मौजूद है, जो वर्ष 1959 में चीनी प्रधानमंत्री जो एन लाई द्वारा प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को लिखे गए पत्रों में शुरू की गई थी। मानचित्रों पर LAC का वर्णन केवल सामान्य शब्दों में किया गया था, न कि चीनी भाषा में। वर्ष उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद नवंबर 1959 में चीनियों ने LAC से 20 किलोमीटर पीछे हटने का दावा किया था। वर्ष 2017 में डोकलाम संकट के दौरान चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने भारत से 1959 LAC का पालन करने की बात की। इसके बाद यहाँ अगर बात करें भारत और चीन के मध्य जो सीमा विवाद चल रहा है वो तो मैंने आपको अच्छे से बता ही दिया अलग अलग क्षेत्रों का, पर बड़े विवाद हम जानते हैं। 1967 में सिक्किम तिब्बत बॉर्डर को चोला के पास भारत ने चीन को करारा जवाब दिया। इसमें भारत के 80 सैनिक शहीद हुए, चीन के 400 सैनिक। 2017 डोकलाम में 75 दिन तक सेनाएं आमने सामने डटी रही। चीन ने ये डोकलाम वैली डिस्प्यूट था बेसिकली, जो कि भूटान इंडिया भूटान की तरफ से इंडिया गया था, क्योंकि हमारी फ्रेंडशिप ट्रीटी है भूटान को संरक्षित करने के लिए, इस वजह से। तो डोकलाम में 75 दिन तक सेनाएं आमने सामने डटी रही। चीन ने के ने सहायक सड़क निर्माण का काम शुरू किया तो भारतीय सैनिकों ने उसे रोका। 1975 की बात करें तो चीन ने अरुणाचल प्रदेश में के तुलुंग ला में असम राइफल्स के जवानों की पेट्रोलिंग टीम पर अटैक भी किया। इस हमले में चार भारतीय जवान शहीद हुए। 2020 बात करें तो लद्दाख के गलवान घाटी में दोनों सेनाओं के बीच झड़प में 20 भारतीय सैनिक भी शहीद हुए। इसके अलावा यहाँ पे 1987 की बात करें तो भारत चीन के बीच तवांग के उत्तर में समदोरांग चू इलाके में टकराव हुआ था। बातचीत के बाद बिना किसी खून खराबे के मामला शांत भी कराया गया। 2022 में अरुणाचल के तवांग में चीनी सैनिकों ने भारतीय पोस्ट को हटाने की कोशिश की। भारत के छह जवान इसमें घायल भी हुए और चीन को ज़्यादा हमसे नुकसान हुआ, हमसे ज़्यादा कंपैरेटिवली नुकसान हुआ। इसके अलावा कुछ समझौते भी किए गए हैं। 1993 और 1996 के दोनों समझौते का एक प्रमुख तत्व है कि दोनों पक्ष LAC के साथ क्षेत्रों में अपनी सीमाओं को न्यूनतम स्तर पर रखेंगे, डी एस्केलेट करेंगे। जितना कहीं सेना प्रेजेंट रहेगी उतने ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं झड़प के और एस्केलेशन के। 1996 के समझौते के तहत LAC के निकट प्रमुख श्रेणी के हथियारों की तैनाती को सीमित किया गया है। इसमें टैंक, पैदल सेना के लड़ाकू वाहन, 75 किलोमीटर या उससे बड़ी कैलिबर वाली बंदूक, 120 एमएम या उससे अधिक क्षमता वाले मोटर तथा विभिन्न मिसाइलें भी शामिल थी। या LAC के 10 किलोमीटर के भीतर लड़ाकू विमानों की उड़ान पर भी प्रतिबंध लगाती थी। इसमें कहा गया था कि कोई भी पक्ष LAC पर 2 किलोमीटर के भीतर गोली नहीं चलाएगा, जैव विघटन नहीं करेगा और खतरनाक रसायनों का उपयोग भी नहीं करेगा। इसके अलावा विस्फोट विस्फोट अभियान नहीं चलाएगा, बंदूकों या फिर विस्फोटकों के साथ शिकार भी नहीं करेगा। उन्नीस सौ तिरानवे और छियानवे के समझौते में यह भी कहा गया है कि सीमा पक्ष प्रश्न का अंतिम समाधान होने तक दोनों पक्ष LAC का सख्ती से सम्मान करेंगे। इसके अलावा वर्ष 2012 में भारत और चीन ने परामर्श और समन्वय के लिए कार्यकारी तंत्र स्थापित किया, जिसके बातचीत से ही आगे बात बढ़ती है। अगर बात करें इससे संबंधित एक क्वेश्चन की तो क्वेश्चन क्या-क्या आ सकता है वो देख लेते हैं। भारत और चीन के मध्य सीमा समझौते के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। 1993 और 1996 के दोनों समझौते का एक प्रमुख तत्व यह है कि दोनों पक्ष LAC के साथ क्षेत्रों में अपनी सीमाओं को न्यूनतम स्तर पर रखेंगे और उन्नीस सौ छियानवे के समझौते के तहत LAC के निकट प्रमुख श्रेणी के हथियारों की तैनाती को सीमित में सीमित करेंगे, यानी कि सीमा में इस्तेमाल करेंगे। तो आपको बताना है उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है। यानी कि जब भी आप ऐसे क्वेश्चंस, जब भी आप ऐसे न्यूज़ देखें उससे क्वेश्चंस मेंस का भी आप एक्सपेक्ट करें, क्योंकि मेंस के क्वेश्चन आजकल काफ़ी इन्हीं सारे एरियाज से आ रहे हैं, स्पेसिफिकली इंटरनेशनल रिलेशंस में। Thank you so much everyone, stay updated.